चालाख हाती और शेर एक जंगल में एक बहुत ही बलशाली हाती रहता था उस जंगल में अन्य जू भी जानवर रहते थे वो सब उसकी तारीव किया करते थे क्योंकि वो सबकी मुसीबत में मदद किया करता था और अगर उनके बीच कोई मद्भेत हो जाता तो उसको solve भी करता था सब कुछ अच्छा जल रहा था धीरे धीरे सूखा पढ़ने लगा उस जंगल में चारो तरफ सूखा ही सूखा फैल गया जिसकी वज़े से नदी, तालाब सब सूखे रहने लगे और उस जंगल में पानी की बहुत प्रॉब्लम हो गए जानवर अब भूग प्यास से तड़प रहे थे बहुत से जानवर जंगल छोड़ कर दूसरी तरफ जाने लगे हाती को अपना जंगल बहुत प्यारा था वो से छोड़ना नहीं चाता था क्योंकि उसका वचपन और उसके माता-पिता की यादे उसी जंगल से जुड़ी हुई थी लेकिन आखिरकार जब जंगल में कुछ नहीं बचा तो उसने ये त्यक किया कि उसे भी दूसरे जंगल की तरफ रुक करना चाहिए जहां पर पानी और खाना भरपूर हो तुझे नहीं लगता की अब मैं जादा दिन यहां रह पाऊंगा अगर मैं यहीं रुका तो अवश्य ही मर जाऊंगा उझे भी अब बाकी जानवरों की तरह इस जंगल को छोड़ना ही पड़ेगा यह सोचकर वो धीरे-धीरे चलते हुए कई दिनों तक चलता ही रहा लेकिन उसे ना तो कहीं खाना मिला और ना ही पानी जिसकी वजह से वो दिन प्रति दिन और कमजोर होता गया काफी दूर जंगल में जाने के बाद उसे एक छोटा सा तालाब दिखा जिसमें थोड़ा सा ही पानी था जैसे ही हाथी उस तालाब से पानी पीने जा रहा था तब ही अचानक एक शेर भी वहार टपक गया हाथी ने जैसे ही पानी पीने के लिए अपना सूर आगे बढ़ाया तालाब की तरफ तो शेर ने उसको रोक दिया और बोला बहुत दूर से चल कर आ रहा हूँ कई तिनों से मैंने कुछ खाया नहीं है प्यास के मारे मेरा बुरा हाल है मैं आपसे विनिती करता हूँ कृप्या कर पानी मुझे पीने दीजिये इस पर शेर को गुसा आ गया और उसने हाथी पर हमला करने का सोचा दोनों लड़ने लगे दोनों की लड़ाई काफी देर तक चले हाला कि सूखा बढ़ने की वज़े से शेर भी बहुत कमजोर हो गया था और हाथी भी जिसकी वज़े से जल्द ही दोनों ठग गए और वही पर गिर पड़े पास में ही एक बड़े गीदडों का जुंट ये सारी चीज़े देख रहा था हाथी और शेर की लड़ाई देखकर गीदडों ने आपस में सोचा ये तो बात अच्चा हो रहा है ये दोनों मोटे ताजे लड़ लड़के मर जाएंगे और हमारे आज के भोजन का इंतिजाब हो जाएगा जब हाथी और शेर ने उस जुंट की तरफ देखा तो वो उनकी चाल समझ गए वो जान गए कि वो लोग फिराक में थे कि जैसे ही दोनों लोग मर जाए तो वो सम मिल कर उनको खा ले तब ही हाथी को एक तरकीव सुजी उसने शेर से बोला क्यों ना हम दोनों साथ में थोड़ा थोड़ा पानी पीले और यहां से चलते बने पास में ही गीदडों का जुंड हमारी मौत का इंतिजार कर रहा है अगर हमने यहां पर लड़ाई जगडा किया और एक साथ ना हुए तो हम दोनों का ही इसमें भारी नुकसान होगा शेर को हाथी की ये बात सुनकर अपनी गलती का एहसास हुआ और वो उसकी बात मान गया तुम सही कह रहे हो भाई हम दोनों ही इस वक बहुत कमजोर है अकेले हम इनका सामना नहीं कर पाएंगे बहतर इसी में है कि हम साथ मिलकर पानी पिए और यहां से निकल जाए शेर ने और हाती ने यही किया दोनोंने एक साथ थोड़ा-थोड़ा पानी पिया और चुप-चाप वहां से निकल गए बिचारे गीदडों का इंतिजार इंतिजार ही रह गया हमें आपस में बहर नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत सारे बड़े-बड़े जगडे कई बार छोटी-छोटी बातों पर होते हैं अतहा हमें किसी भी जगडे को शांती पूर्वक सुलजानी की कोशिश करना चाहिए ऐसी ही मज़िदार कहारियों के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले शुक्रिया एक दिन एक हाती दोस्तों की तलाश में जंगल में गूम गया उसने एक पेट पर एक बार नर देखा क्या तुम मेरे दोस्त बन अगे हाती से पूचा पंदर ने जवाब दिया तुम बहुत बढ़े हो तुम मेरे जैसे पेट से स्विंग नहीं कर सकते अगला हाती एक करगोश से मिला उसने उसे अपने दोस्त होने के लिए कहा लेकिन करगोश ने कहा तुम मेरे बुरो मेरे केले के लिए बहुत बढ़े हो तब हाती एक मेंडक से मुलाकात की क्या तुम मेरे दोस्त बन अगे उसने पूचा में कैसे कर सकता हो मेंडक से पूचा तुम मेरे जैसे चलांग लगाने के लिए बहुत बढ़े हो हाती परेशनता वह अगले एक लोमडी से मुलाकात की उसने लोमडी से पूचा क्या तुम मेरे दोस्त बन अगे लोमडी ने कहा शमा करे महदै आप बहुत बढ़े है अगले दिन हाती ने जंगल में सबी जैनवरों को अपने जीवन के लिए दौरते देखा हाती ने उनसे पूचा की क्या मौम लाता बालू ने जवाब दिया जैनगल में एक बाग है वहां आम सब को पकरने की कोशिश कर रहा है जैनवरों को छिपाने के लिए बाग गया हाती ने सोचा कि वह जैंगल में हर कीशी को हल करने के लिए क्या कर सकता है इस बीच बाग काना कर रहा था जिसे वह कभी भी भा सकता था हाती बाग तक चल गया और कहा क्रुपया स्रीमान इनका हरीब जानवरों को मत काओ आपने काम से काम रखो बाग उगाया बाग को एक बारी किक देने के अलावा हाती के पास कोई विकलपा नहीं है बाइबित बाग अपने जीवन के लिए बाग गया हाती सभी को कुशकबरी गोशित करने के लिए जंगिल में वापस आ गया सभी जनवरों ने हाती का शुक्रिया आदा किया उन्होंने कहा अब हमारे दोस्त बनने के लिए सही आकर है चीथी और घमंडी हाती एक जंगल में चीचियों का जुन रहता था उसकी रानी बहुत महनती थी सुबह सुबह ही वो अपने टोली के साथ खाने की तलाश में निकल पड़ती थी इसी जंगल में एक घमंडी हाती रहता था जिसका नाम डंबो था वो जंगल में सभी जानवरों को बहुत परेशान करता था कभी गंदे नाले से सून में पानी भर कर उन पर फेक देता था तो कभी अपनी ताकत का प्रदर्शन करके उन्हें डराता था हो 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 आओ आओ मुझसे पंगा जो लेगा उसको कुचल के रख दूँगा मैं जंगल का हाथी हूँ मेरा नाब डंबो हाथी है मैं सबसे ज़ाधा ताकतवर हूँ डंबो हाथी हमेशा ऐसे ही लोगों को डराता था और परेशान किया करता था अच्छा डंबो को इन चीतियों से बड़ी इर्शा होती थी वो ने जब भी देखता था अपने पैरों से कुचलने की कोशिश करता था एक दिन चीती रानी ने डंबो से बड़ी विनर्मता से कहा डंबो जी आप लोगों को परेशान क्यों करते हैं ये आदत अच्छी नहीं है रानी चीटी की बात सुनकर डंबो हाथी को बहुत गुस्सा आया उसने कहा ए छोटी सी मामूली चीटी तु मुझे समझाएगी अपनी साइज में रहे देख रही है तू मैं कितना बड़ा और बलवान हूँ मैं चाहू तो तुमारी पूरी फॉच को कुचल के रख दूँगा रानी चीटी ने डंबो की बात सुनी और वहां से चुप चाप निराश होकर चली गए लेकिन उसने मन ही मन में डंबो हाथी को सबक सिखाने की ठान ली थी अगले दिन चीटी पास के ही जाड़ी में चिप गई और मौका देखते ही चुपके से डंबो हाथी की सूर में घुच गई फिर क्या था ये क्या है मेरी नाफ मैं और ये बहुत उलजन हो रही है डंबो हाथी इस बात से बहुत परेशान हो गया उसने सूर को जोर जोर से हिलाया लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ हाथी दर्द के मारे करहाने लगा और बाद में रोने लगा मेरी नाफ में क्या हो गया है मुझे कि तदी तकलीव हो रही है कोई तो मुझे बचाओ ये देखकर चीटी ने डंबो हाती से कहा भाईया आप दूसरों को परेशान करते हुँ न तो आपको बहुत मज़ा आता है आप खुद को परेशान होते देखकर आपको पता चला कैसा लगता है रानी चीटी की बात सुनकर डंबो हाती को अपनी गलती का हैसास हुआ मुझे माफ कर दो चीटी रानी मैंने अपनी ताकत का अपनी हिम्मत का गलत इस्तिमाल किया आगे से मैं ऐसा नहीं करूँगा रानी चीटी को हाथी की बात सुनकर उस पर दया आ गई उसने उसे माफ किया और उसकी सूर से बाहर आ गई लेकिन हाँ, रानी चीटी ने डंबो हाथी को एक बात और सुमझाए डंबो भाया, कभी भी किसी छोटे को कमजोर नहीं समझना चाहिए रानी चीटी की बात सुनकर डंबो बोला मुझे सबक मिल चुका है रानी चीटी मुझे अच्छी तरह से समझ में आ चुका है अब मैं सबसे मिल जुल कर रहूंगा और किसी को परिशान नहीं करूंगा उसके बात से डंबो हाती सबकी मदद करता था तो बच्चों इस कहानी से हमने क्या सीखा घमंडी का स्थिर हमेशा नीचे होता है कभी भी किसी को कमजोर और छोटा नहीं समझना चाहिए और दूसरों के दुख और तकलीफ में हमेशा उनकी मदद करने